नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका मीन राशि। इनको धोखा कौन नहीं देता और किनसे ये रिश्ता जोड़ कर रखे, हमें बताने में भी समझ में नहीं आ रहा है आखिर सही क्या होगा और गलत क्या होगा। लेकिन फिर भी चलिए हम आपको बता ही देते हैं। वैसे तो हमारा ज्योतिष कहता है कि मीन राशि वाले बहुत बुद्धिमान होते हैं और 90% मामलों में पढ़े लिखे बहुत ही बुद्धिमान होते हैं, लेकिन समस्या एक ही है, हर तीसरे व्यक्ति की प्रॉब्लम इनकी प्रॉब्लम होती है। यानी दूसरों की प्रॉब्लम सॉल्व करने के चक्कर में इतने फंस जाते हैं कि ये बहुत मुश्किलें इनके जीवन में आती है, आ ही जाती है, ये खुद ही मुश्किलें पैदा करते हैं। लेकिन फिर भी आज हम आपको बताएंगे वो कौन सी राशियां हैं, वो कौन से नाम अक्षर नाम वाले हैं जिनसे आपको बचकर रहना है, और अगर उनसे पाला पड़ ही गया है तब आप क्या करें, कैसे बचें। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले आपके लिए वो कौन से राशि के व्यक्ति हैं जिनसे आपको धोखा मिलता है। तो आपको धोखा मिलता है प्रेम और विवाह के मामलों में, यानी लव और मैरिज के मामलों में आपको सबसे ज़्यादा धोखा मिलता है। और वो राशियां हैं वृषभ, तुला और कुंभ राशि। ये लोग आपको कंगाल नहीं कर देंगे बल्कि खंगाल कर रख देंगे। अगर इनके साथ आपका चक्कर चल गया तो महंगे महंगे गिफ्ट्स, गिफ्ट्स लेकर आपको साइड करके छोड़ ही देंगे, और विवाह हो गया तो भी बनेगी तो नहीं, हाँ आपको अंदर तक खोखला कर देंगे तमाम चीज़ें अपने इधर से उधर करके। तो इनसे आपको बचना है। अब मान लेते हैं अब विवाह हो गया, प्रेम में पड़ चुके हैं, फंसते जा रहे हैं, आप कभी भी आंखें बंद कर देखिएगा कि हमने जो कहा वो सच है या नहीं। अगर मान लेते हैं अब फंस चुके हैं तब क्या करें? बचने के लिए रोज़ सुबह सुबह पौधों में जल डालें, यानी आपका घर है तो अच्छी बात है, आप बागवानी कीजिए, अगर फ्लैट में रहते हैं तो पौधे लगाइए गमले में, उसमें जल डालिए, इनसे आपको बहुत हद तक राहत मिलेगी। वैसे तो किसी भी समस्या का हंड्रेड परसेंट हल नहीं होता, लेकिन फिर भी बहुत हद तक परेशानी कम जरूर होती है। अब हम आपको बताएंगे, अब किसी का आपको राशि नहीं पता, नाम का अक्षर तो जानते हैं ना, अब ये बताते हैं हम आपके जीवन में टी एम आर, फिर से सुन लें, टी एम आर, ये तीन अक्षर वाले कभी भी शुभ परिणाम नहीं देते हैं। हिंदी में बता दें आपको, ट म र, इनका साथ आपको कभी अच्छा परिणाम मिल ही नहीं सकता इनका साथ पकड़ के। तो इनसे आप जरा संभल कर रहें अगर आपके जीवन में ये तीन अक्षर वाले आ गए हैं तो। जरा संभल कर नहीं बल्कि बहुत संभल कर रहना होगा ताकि जीवन में आगे चलकर आपको धोखा ना मिले। और ये तीन अक्षर हर हाल में धोखा देंगे। अगर अभी तक नहीं दिया है तो संभल जाइए, आगे जैसे आपको धोखा खाना ना पड़े।
दोस्तों, अब हम आपके अगर वैवाहिक जीवन की बात करें तो यहाँ पर कुंभ, वृषभ और तुला राशि, इनसे विवाह करने से बचिए। याद रखिए, मीन राशि वालों को कुंभ, वृषभ और तुला राशि, ये तीन राशि वालों के साथ विवाह करने से बचना चाहिए। अगर आपका विवाह इनसे हो जाता है तो परेशानी तो लगभग तय है, पटेगी नहीं, बनेगी नहीं, एक दूसरे की बात चुभेगी, आप पूरब हैं तो वो पश्चिम है, तमाम तरीके परेशानी आते रहेंगे। अब शादी हो गया है तब क्या करें? भगवान गणेश का उपासना करें और लाल रंग का प्रयोग ना ही करें तो अच्छा है, नहीं तो अगर लाल रंग आप प्रयोग करना शुरू कर देते हैं तो आपका जो पेशेंस लेवल है लेवल है वैसे तो मीन राशि वालों का पेशेंस लेवल बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन आपने लाल रंग इस्तेमाल करना शुरू करने से आपका पेशेंस लेवल कमज़ोर होगा, आपका क्रोध बढ़ेगा, झगड़े लड़ाइयाँ होंगे, क्या फ़ायदे। इसलिए थोड़े से परहेज करें और जीवन को आनंद में बिताएं, और आनंद में जीने में ही मज़ा है। तो हम आपको समय-समय पर उपाय के साथ ही सब कुछ बताते हैं, ऐसा नहीं कि बता दिए ये परेशानी होगी और छोड़ दिए, नहीं, उपाय बताते हैं ताकि जीवन में हर कोई सुखी रहे। दोस्तों, अगर आप मीन राशि की महिलाएं हैं तो आम तौर पर ऐसा देखा गया है वैवाहिक जीवन में गंभीर नहीं होती और सास के साथ तो इनका तालमेल बेहतर होता ही नहीं। इसी कारण वैवाहिक जीवन में क्लेश, झगड़े, लड़ाइयाँ भी होती है। अगर आप मीन राशि की महिलाएं हैं, आपके साथ ऐसा कुछ हो रहा है, तब क्या करें? तब रोज़ सुबह अपने ही घर में आप कर सकते हैं, माँ दुर्गा को सिंदूर अर्पित करें और फिर वही सिंदूर खुद पहन लें। ये रोज़ का नियम बना लें। यकीन मानिए झगड़े लड़ाइयाँ कम होंगे, मुश्किलें कम हो जाएंगी। फिलहाल हम आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव। लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।